Hi everyone, let's crack UPSC CSE Hindi में आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं biosphere reserve में, और मुझे लगता है सुबह से अब बहुत सारे biosphere reserve के बारे में जगह, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी तरह से विकसित हुई होगी। इसी श्रृंखला में हम बात कर रहे हैं अब ग्रेट निकोबार biosphere reserve. नाम से ही क्लियर है, अंडमान निकोबार के ग्रेट निकोबार पर मेनली ये मिलता है। Unacademy पर Subscription लेते समय हमारा रिफर कोड हमेशा यूज करते चलिए, MKLIVE। किसी भी प्रकार के Subscription में यह आपको 10% की छूट अवेलेबल कराता है, फिर वो ऑप्शनल हो या जीएस। ऑप्शनल में हम ज्योग्राफी ऑप्शनल ले रहे हैं और 2 दिसंबर से जनरल स्टडी में इंडियन इकोनॉमी स्टार्ट करने वाले हैं, एक फ्रेश बैच बिल्कुल बेसिक से। Great Nicobar biosphere reserve. Great Nicobar biosphere reserve Bengal की खाड़ी में अंडमान सागर में मिलता है। ग्रेट निकोबार biosphere reserve 1989 में स्थापित किया गया। वैसे ये biosphere reserve वैसे बहुत पुराना है, लेकिन 2013 में यूनेस्को ने इसे अपनी biosphere reserve की वैश्विक सूची में शामिल किया और इसलिए हमारी लिस्ट में ये नौवें स्थान पर आया है। Great Nicobar biosphere reserve Great Nicobar द्वीप समूह के लगभग 85% हिस्से में है, मतलब लगभग पूरा ग्रेट निकोबार इस रिजर्व के दायरे में है। इस biosphere reserve का कुल क्षेत्रफल 885 वर्ग किलोमीटर है और इसके अंतर्गत दो संरक्षित क्षेत्र है, ये पूछे गए हैं, Campbell, Campbell Bay National Park, Galathea National Park. Campbell और गेलाथिया नेशनल पार्क, ये है गेलाथिया नेशनल पार्क और ये है कैंपबेल बे नेशनल पार्क। दोनों नाम याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव सवाल का मटेरियल है, गेलाथिया और कैंपबेल बे नेशनल पार्क। यह biosphere reserve भारत की सबसे आदिम जनजाति शोम्पेन, शोम्पेन का निवास स्थान है। ये अंडमान निकोबार में मिलने वाली जनजाति शोम्पेन है। ये biosphere reserve उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, वर्षा अधिक होती है तो सदाबहार वन है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो वर्षा 200 सेंटीमीटर के आसपास होती है। biosphere reserve पर विशाल केकड़े और केकड़े को खाने वाला मकाक, दुर्लभ मेगापोड के साथ लेदर बैक कछुआ, तो विशाल केकड़ा, जाइंट केकड़ा, केकड़े को खाने वाला मकाक, दुर्लभ मेगापोड और लेदर बैक कछुए की प्रजातियां मिलती है।
ये क्रेप केकड़े खाने वाला, और ये लेदर बेक टर्टल है। लेदर बेक मतलब अलग ही प्रकार की स्किन और काफी लेदर जैसे कठोरता वाला एक अलग ही ब्लैक कलर का कवच होता है इस पर। निकोबार लॉन्ग टेल मकाकू भी है यहाँ पर, लंबी पूंछ वाला बंदर भी है। और निकोबार ट्री श्रू, ट्री श्रू एक ऐसा जीव है जो वास्तविक रूप में स्तनधारियों का निर्माता माना जाता है। माना जाता है कि अधिकतर स्तनधारी या जितने स्तनधारी बने हैं सबका ओरिजिन इसी से हुआ है। डुगोंग जो मैंने बताया था कि मन्नार की खाड़ी में मिलने वाली समुद्री गाय के रूप में जाने जाने वाला जीव है, शाकाहारी होता है। और सरपेंट ईगल, सरपेंट ईगल यहाँ का आ, बहुत ही मतलब कॉमन मिलने वाला ईगल है। सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, मगरमच्छ खारे पानी वाला, और रेटिकुलेटेड पाइथन यहाँ पर मिलने वाली प्रमुख प्रजातियों में शामिल है। तो अंडमान निकोबार का ये जो क्षेत्र है ये अलग ही रूप में संरक्षित है। दो जो संरक्षित क्षेत्र इसके अंदर मिलते हैं उसे याद रखिएगा। और मेगापोड एक पक्षी है जो लगभग विलुप्तता की कगार पर पहुंच चुका है। तो मेगापोड पक्षी इस biosphere reserve में पाया जाने वाला एक कॉमन पक्षी है। यूपीएससी ने इस साल जो सवाल पूछे थे, पक्षियों की प्रजातियां पूछी थी, आप देखेंगे कि मैक्सिमम पक्षियों की प्रजातियां अब जो भी पूछी गई थी वो इस biosphere reserve के अलग-अलग पार्ट में कवर हो चुके हैं। इसके अलावा ऑर्किड और ट्री फर्न, जब आपको भारत दर्शन मिलेगा आईएएस बनने के बाद तो ट्री फर्न आप बड़ी मात्रा में यहाँ देखिएगा। इस क्षेत्र में बड़ी संख्या में लुप्त प्राय प्रजातियां मिलती हैं और ये एक प्रकार का हॉप स्पॉट भी है। हॉप स्पॉट, जैसे हॉट स्पॉट जमीन पर होते हैं, समुद्र के अंदर जैव विविधता को सुरक्षित करने के लिए हॉप स्पॉट की कल्पना की गई है। तो ये भारत का एक हॉप स्पॉट भी है। नेक्स्ट biosphere reserve का इंतजार करिए, बस दो biosphere reserve और इसी के साथ 11 यूनेस्को के द्वारा मान्यता प्राप्त biosphere reserve का समापन होगा। सभी को बेस्ट ऑफ लक, बाय।